नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, छाती और गले में जमे हुए कफ से एक दिन में राहत दिलाता है ये तीन चमत्कारी घरेलू उपाय। एक बार इस्तेमाल किया तो फिर नहीं होगी आपको खांसी। खांसी चाहे जैसी भी हो, सूखी हो, तर हो, बलगम वाली हो या फिर तेज़ दवाओं के सेवन के कारण छाती पर कफ जम गया हो, तो अपनाना चाहिए आपको ये gharelu nuskhe जो बिल्कुल सुरक्षित है और इन परिस्थितियों से आराम मिलता है। लंबे समय से चली आ रही खांसी आपको पूरी तरह से दुखी कर सकती है और जितनी जल्दी हो सके आप इससे छुटकारा पाने की सोचते हैं। खांसी सामान्यतः जुकाम और फ्लू का साइड इफेक्ट होती है, लेकिन यह एलर्जी, अस्थमा, एसिड रिफ्लेक्स, शुष्क हवा और दवाओं के कारण भी हो सकती है। खांसी अत्यधिक पीड़ादायक और परेशान करने वाली हो सकती है, इसीलिए जो हम आपको बता रहे हैं इन युक्तियों को अपनाइए और इससे छुटकारा पाइए। बदलते मौसम में खांसी, जुकाम, बुखार जैसी बीमारियां होना बहुत ही आम बात है। जब खांसी, जुकाम और बुखार जैसी बीमारियां होती हैं तो इसके साथ एक बीमारी और होती है जो छाती और गले में बलगम जमने की बीमारी है। गले में बलगम जमने से हमें श्वास लेने में तकलीफ महसूस होती है तथा यह अन्य कई बीमारियां उत्पन्न करता है। इस समस्या से छुटकारा पाने के लिए हमें दवाइयों का सेवन करना पड़ता है जो कि बहुत जल्दी असर नहीं दिखाती हैं। दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे छाती और गले में जमे हुए कफ से एक दिन में राहत दिलाने वाले तीन चमत्कारी घरेलू उपाय जो आपके लिए काफ़ी लाभकारी साबित होंगे। छाती और गले में जमे कफ के लिए घरेलू उपायों को आइए जानते हैं। शहद और नींबू का प्रयोग। नींबू के रस और शहद मिलाकर के सेवन करने से छाती और गले में जमे हुए कफ से बहुत जल्दी छुटकारा पाया जा सकता है, क्योंकि नींबू में सिट्रिक अम्ल होता है जो कफ को नष्ट करने में उपयोगी होता है। इसके अलावा शहद और अदरक का प्रयोग। जी हाँ, इस gharelu nuskhe का उपयोग करने के लिए एक चम्मच शहद में एक चम्मच अदरक का रस मिला करके इसे थोड़ा गर्म कर लें और इसका सेवन करें। काली मिर्च, पाँच से छः काली मिर्च लेकर के उन्हें बारीक पीस लें। अब एक गिलास पानी लेकर के उस पानी में यह काली मिर्च का मिश्रण डाल दें और इसे अच्छी तरह गर्म करें। जब यह गुनगुना ठंडा हो जाए तो इसका सेवन करें। इससे छाती और गले में जमे हुए कफ की समस्या एक दिन में दूर हो जाती है। हर तरह के खांसी का है इलाज ये अद्भुत तरीका। जी हाँ, बनाने की विधि और सेवन करने का तरीका जान लीजिए। 250 मिलीलीटर दूध, 125 मिलीलीटर पानी, एक गांठ हल्दी का चूर्ण और ज़रूरत के अनुसार गुड़ लेकर के सभी को एक बर्तन में डालकर उबालना है और जब उबलते उबलते केवल दूध ही बाकी रह जाए तो इसे उतार लेना है। फिर इसे छानकर खांसी के रोगी को गुनगुना सा पिला देना है। इससे खांसी पूरी तरह से ठीक हो जाती है। जी हाँ, खांसी दूर करने का एक और अन्य घरेलू उपाय जान लीजिए। 100 ग्राम जलेबी, 100 मिलीलीटर दूध में मिला करके खाने से सूखी खांसी में लाभ मिलता है। दूध में 50 पीपल डाल करके गर्म करके इसमें चीनी मिलाकर रोज सुबह शाम पीने से खांसी ठीक हो जाती है। शहद का उपयोग करना खांसी को दबाने का और गले की खराश में राहत पाने का एक प्रभावशाली तरीका है। कई अध्ययनों में यह पाया गया है कि शहद न सिर्फ सामान्य तौर पर मिलने वाली खांसी की दवाओं के समान खांसी को कम करने में असरदार है, बल्कि कभी-कभी उनसे भी ज़्यादा प्रभावशाली होती है। शहद म्यूकस मेम्ब्रेन को आवरित करने और राहत पहुंचाने में मदद करती है। अगर खांसी के कारण सोने में परेशानी होती हो तो सोने के पहले शहद का सेवन करना बहुत लाभकारी हो सकता है आपके लिए। सूखी खांसी में पान के सादे पत्ते में एक ग्राम अजवाइन रखकर चबा करके रस निगलने से सूखी खांसी मिटती है। केवल अजवाइन एक दो ग्राम खा करके ऊपर से गर्म पानी पीकर सो जाने से भी सूखी खांसी तथा दमा और श्वास रोग में शीघ्र ही लाभ मिलता है। फेफड़ों के रोगों में अजवाइन का सेवन यानी कि प्रयोग करने से काफ़ी लाभ मिलता है। जी हाँ, अजवाइन का सेवन कफ नष्ट करके फेफड़ों को मजबूत बनाता है, छाती के दर्द में ये लाभ पहुंचाता है। 25 ग्राम अलसी यानी कि तीसी को कुचलकर 375 ग्राम पानी में औटाएं। जब पानी एक तिहाई यानी कि 125 ग्राम रह जाए तो उसे मल छान करके 12 ग्राम मिश्री मिला करके रख लें। उसमें से एक चम्मच भर करके काढ़ा एक घंटे के अंतर से दिन में कई बार पिलाएं, इससे बलगम छूट जाता है। जब तक छाती साफ न हो जाए इसे पिलाते रहें, लाभ होगा। जी हाँ दोस्तों, तो ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ते हैं एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।